आज मैं आप लोगों के साथ holi special kanji vada की ऑथेंटिक रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि हमारे यहाँ बनाई जाती है। जब भी होली दिवाली में हम कुछ हैवी खाते हैं तो ये कांजी वड़ा अक्सर बनाई जाती है, बहुत स्वादिष्ट लगती है खाने में। वैसे तो हमारे यहाँ ये होली के एक दिन पहले जिस दिन पकौड़े वगैरह बनते हैं, जिसे हम लोग एग्जा बोलते हैं, उसी दिन बनाई जाती है। लेकिन आज मैं पहले ही बना रही हूँ ताकि मैं आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर सकूँ और आप लोग इसे अपने घर पे होली में बना सकें। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले मूंग की दाल ली है, एक कप से थोड़ी सी कम ली है और जितना कम लिया है उतना मैं इसमें उड़द की दाल ऐड कर रही हूँ। वैसे तो आप चाहें आधा मूंग और आधा उड़द की दाल से बना सकते हैं, सिर्फ मूंग की दाल से बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया कांजी वड़ा बनते हैं और बहुत स्वादिष्ट भी लगते हैं। तीन चार बार इसे धो करके मैंने इसमें पानी डाल के रख दिया भीगने के लिए चार घंटे के लिए। तो ये जो दोनों ही दाल है ना, चार से पाँच घंटे में बहुत ही बढ़िया से भीग जाते हैं। इससे ज़्यादा आपको भिगाने की बिल्कुल इसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देख सकते हैं दाल हमारी अच्छे से फूल गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका सारा पानी छान करके अलग कर लेंगे। ये जो दाल हमें पीसना है ना, इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और ना ही पहले से कोई पानी चाहिए हमें। तो छान के रख देंगे दो तीन मिनट तक के लिए ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। फिर हम इसे मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो एक ही साथ मैंने यहाँ पर सारा ही डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा, और वैसे ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें या फिर स्किप कर सकते हैं यहाँ पर। और एक हरी मिर्ची मैंने ऐड की है, आप थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद करते हो दो से तीन हरी मिर्ची ऐड कीजिएगा। अब दाल को आपको रुक रुक करके पीसना है क्योंकि हम इसमें पानी नहीं डाल रहे हैं, तो आपको पीसने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी। तो आप इसे एक बार चलाएं और फिर पीसें। वैसे इसे जनरली सिलबट्टे में पीसा जाता है, उसमें दाल बहुत ही अच्छे से पीसती है, थोड़ी सी मोटी दरदरी रहती है और बिना पानी के ही ये बहुत ही अच्छी से एकदम ड्राई सी पीस करके तैयार होती है। वैसे मिक्सर में पीसने से थोड़ी सी गीली हो ही जाती है बिना पानी के भी। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो दाल मैंने यहाँ पर निकाल लिया है एक बाउल में। अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी बारीक धनिया इसमें ऐड कर रही हूँ, साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच ये खड़ा धनिया, जिसे कि गोटा धनिया भी बोलते हैं। साथ ही आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें जीरा ऐड किया है, एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड किया है। अब लगाएंगे इसमें एक तड़का। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ तकरीबन एक टेबल स्पून के करीब सरसों का तेल। जब तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो जाए ना, तो हम इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और इसमें एक सूखी लाल मिर्च को थोड़ा छोटा-छोटा काट करके ऐड करेंगे और इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब हींग ऐड करेंगे। हींग का फ्लेवर इसमें बहुत ही बढ़िया लगता है, ज़रूर से ऐड कीजिएगा, स्किप मत नहीं मतलब नहीं करना है। अब हम बड़े तलने के लिए इधर तेल चढ़ा देंगे। साथ ही मैंने दूसरे साइड पतीले में एक लीटर के करीब पानी चढ़ा दिया। पानी को हमें सिर्फ ल्यूकवार्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। जैसे ही हल्का गर्म हो जाए तो हम बंद कर देंगे।
इधर दाल को हम फेंट लेंगे एक से दो मिनट तक के लिए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी बेसन, दो चम्मच के करीब। तो मैंने बोला कि जब भी आप इस तरह से मिक्सर में पीसेंगे तो दाल थोड़ी सी गीली हो जाती है तो फिर इसका प्रॉपर शेप नहीं आता है। तो आप ये ऐड कर सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा सा चावल का आटा ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसन ही ऐड करिएगा, उससे रिज़ल्ट बढ़िया आते हैं। लेकिन अगर आप इसे सिलबट्टा वगैरह में पीसते हैं तो इसमें बिल्कुल भी कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तेल हमारा गर्म हो गया है तो हम क्या करेंगे, एक कटोरा ले लेंगे और इस तरह से एक सूती का कपड़ा ले लेंगे और क्या करेंगे ना, चारों साइड से जो कटोरे हैं ना <laughs> मतलब कटोरे को हम कवर कर देंगे और इसके ऊपर पानी लगा लेंगे अच्छे से और थोड़ा सा इसके ऊपर दाल का मिश्रण रखेंगे और इसे हाथों से फैला लेंगे। चिपके ना तो आप पानी में डुबाते जाएँ हाथ को और इस तरह से फैला लें। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक तरीका है वड़े बनाने का। हमारे यहाँ जो बेसिकली कांजी वड़े बनते हैं ना, वो लोबिया से बनते हैं, जो कि मतलब घंघरा होता है, उससे बनते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इधर बैंगलोर में मिलते नहीं है वो मतलब खड़ी वाली दाल मिलती है, लेकिन वो एक धुली दाल भी होती है, वो नहीं मिलती है। तो आप इस तरह से मूंग के भी बना सकते हैं, मूंग वाले भी बहुत ही बढ़िया बनते हैं। तो एक बार में आप इस तरह से चार पाँच वड़े इसमें डाल करके तल सकते हैं। तेल को यहाँ पर मीडियम ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करना है, नहीं तो वड़े क्या होंगे ना, बाहर बाहर से बहुत ज़्यादा जल जाएँगे और अंदर से अच्छे से सिकेंगे नहीं। तो मीडियम फ्लेम पे आपको वड़े को अच्छे से तल लेना है, अलटते पलटते। देखिए यहाँ पर जब वड़ों का कलर इस तरह से लाइट ब्राउन हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे और जो लुकवाम पानी किया था ना, मतलब हल्का सा गुनगुना पानी, उसमें हम ऐड कर देंगे वड़ों को, ताकि जो वड़े हैं ना हमारे फूल जाएं। इसी तरह से हम बाकी के वड़े भी तल करके तैयार करेंगे। बहुत लोग गोल गोल भी बनाते हैं, दही भल्ले जैसा, आप चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं या फिर ऐसे भी बना सकते हैं। जो भी तरीका आपको पसंद हो आप उस तरह से वड़े यहाँ पर बना सकते हैं। तो ये जो वड़े हैं ना, आप ऐसे ही किसी भी हरी चटनी के साथ, मीठी चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। देखिए वड़े यहाँ पर कितना अच्छा सिक करके तैयार हुआ है, कलर भी बहुत ही परफेक्ट आया है। तो यहाँ पर मैंने सारे ही वड़े तल करके तैयार कर लिए हैं। देखिए यहाँ पर पानी में से हम सोख होने के लिए रख देंगे अभी, ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ना वड़ों में वो निकल जाए। ये पानी हम यूज़ नहीं करेंगे। अब हम यहाँ पर पानी बनाएंगे, मतलब कांजी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया एक चम्मच ये पीली वाली सरसों, और मैं इसे खलबट्टे में ले रही हूँ, मतलब इसी में कूटूंगी, आप चाहें तो मिक्सर में भी कर सकते हैं। साथ ही एक चम्मच मैंने इसमें राई ऐड की है और थोड़ा सा हींग ऐड किया है। हींग मैंने यहाँ पर खड़ा वाला यूज़ किया है, ये इससे बहुत ही अच्छा सुगंध आता है। अगर आपके पास नहीं हो तो नॉर्मल हींग भी यूज़ कीजिएगा। देखिए यहाँ पर सारी चीज़ों को मैंने इस तरह से दरदरा पीस दिया है। तो जो कांजी है ना, कांजी वड़ा ना, मतलब उसे मिट्टी के हांडी में ही बनाया जाता है। मेरे पास थी तो आज मैं इसी में बना रही हूँ। अगर आपके पास नहीं हो तो किसी भी स्टील का पतीला ले लें, ग्लास का बाउल ले लें, उसमें भी आप कांजी को इसी तरीके से बना सकते हैं।
मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर के करीब पानी ऐड किया है, नमक, चिली फ्लेक्स, जीरा ऐड किया और जो सरसों राई को हमने पीस करके मतलब कूट करके तैयार किया था ना, वो इसमें सारा ऐड कर देंगे। और देखिए हमारा जो यहाँ पर कांजी का पानी है अभी फ़िलहाल रेडी हो गया है, बट इसमें अभी फाइनल टच देना बाकी है। तो जो वड़े हमने सोख होने के लिए रखे थे ना, वो सारा पानी हम निचोड़ लेंगे और इसमें ऐड करते जाएंगे, ताकि इस पानी में जो भी फ्लेवर मसाले वगैरह हमने ऐड किया ना, वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। तो इसी तरह से हम सारे वड़ों को इसमें ऐड कर देंगे। देखिए अब हम लगाएंगे इसमें एक फ़ाइनल सा धुआं, मतलब धुआं करना जो कांजी वड़े में है ना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी इसका जो एक्चुअल टेस्ट है, ऑथेंटिक टेस्ट है, वो आता है। तो मैंने यहाँ पर एक लकड़ी का कोयला ले लिया और इसे मैं यहाँ पर जला रही हूँ ताकि थोड़ा सा वाइट हो जाए और जब हम इसमें घी डालें ना तो इसमें अच्छा सा धुआं आए। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा घी और साथ ही थोड़ी सी मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ और तुरंत ही यहाँ पर इसे ढक करके छोड़ देंगे दस मिनट तक के लिए, ताकि जो इसका धुआं है ना वो अच्छे से कांजी वड़े में आ जाए और बहुत ही स्वादिष्ट लगे खाने में। दस मिनट के बाद हम इसे हटाएंगे और जो कोयला है कटोरी मतलब वो हटा देंगे और इसे ढक के रख देंगे हम तकरीबन चौबीस घंटे के लिए अच्छे से फर्मेंट होने के लिए। चौबीस घंटे के बाद ही आप इसे खा सकते हैं, तभी जो इसका टेस्ट है वो एक्चुअल आता है, अच्छा सा खट्टा हो जाता है। देखिए जो सरसों हमने ऐड की थी ना वो एकदम ऊपर से आ गई है, आपको देख करके पता चलेगा कि ये अच्छे से फर्मेंट हो गई है। आप इसका पानी देख सकते हैं, एकदम फ्लेवरफुल खट्टा पानी हमारा यहाँ पर बन करके तैयार हुआ है। डाइजेशन के लिए तो एकदम बेस्ट है। तो देखिए इस तरह से हमारे जो कांजी वड़े हैं बिल्कुल बन करके तैयार हो गए हैं। इसे ऐसे ही सर्व किया जाता है हमारे तरफ। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़े से मसाले वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा भुना जीरा का पाउडर, नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची ऐड करी है और तैयार है हमारा यहाँ पर super soft super delicious kanji vada. इसे ठंडा सर्व कीजिएगा और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। चौबीस घंटे के बाद आप इसे फ्रिज में रख दें, उसके बाद आप इसे आराम से तीन दिन चार दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर से कमेंट करके बताएं।